तो चलिए दोस्तों, स्वागत है आपका इजी लर्निंग की एक नई वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग Geography का Sample paper करने वाले हैं। हमने पिछला Sample paper जो लगाया वो CBSE का रिलीज Sample paper था, जो CBSE ने इशू किया था। अब हम Sample paper series शुरू करेंगे, तो शुरू में हम सॉल्व Sample paper करेंगे। इस Sample paper में मैं आपको कॉन्सेप्ट समझाऊंगा, आंसर आपके सामने ही होंगे, बाकी उससे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट्स होंगे वो मैं आपको समझाऊंगा। आपको वीडियो के साथ में जब भी वीडियो में क्वेश्चन आएगा आपको वीडियो पॉज करनी है और कमेंट में आपको उसका करेक्ट आंसर देना है, जो भी मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। ठीक है, ट्राई करते जाइएगा, आपके कॉन्सेप्ट्स और ज़्यादा क्लियर होते जाएंगे। चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। जल्दी से अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आपको पसंद आए तो। चलिए <clears throat> section one question number one से शुरू करते हैं। देखिए, पॉलिटिकल Geography की सब फील्ड्स पूछी हैं। पॉलिटिकल Geography की दो सब फील्ड होती हैं, एक होती है इलेक्टोरल, दूसरी होती है मिलिट्री। तो हो गया इलेक्टोरल आंसर। अब बात आती है रिसोर्सेज, इंडस्ट्री और मार्केटिंग, ये तीनों किस Geography की सब फील्ड्स हैं, ये आपको मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर बताना है। वीडियो पॉज कीजिए और आंसर मेरे को सेंड कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी अप्रोच है ह्यूमन Geography की does not nature get humanised, जो कहती है कि जिसमें जो नेचर है वो ह्यूमनाइज्ड नहीं हुआ है, <clears throat> sorry हुआ है, डज ह्यूमनाइज्ड, नेचर ह्यूमनाइज्ड हुआ है। तो नेचर ह्यूमनाइज्ड का मतलब है कि हम नेचर के किसी भी फिनोमेना को जीत सकते हैं। तो वो कहती है पॉसिबलिज्म की थ्योरी। ठीक है, कि पॉसिबलिज्म कहती है आप अपनी टेक्नोलॉजी की मदद से नेचर को पूरी तरीके से डोमिनेट कर सकते हो। आपको मुझे ये बताना है नियो डिटर्मिनिज्म की थ्योरी किसने प्रपोज करी है। कमेंट सेक्शन में आइए, नियो डिटर्मिनिज्म की थ्योरी किसने प्रपोज करी है और नियो डिटर्मिनिज्म का दूसरा नाम क्या है, कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगर हम देखें इनमें से किस चीज़ का डायरेक्ट इम्पैक्ट ह्यूमन बीइंग के ऊपर पड़ता है। डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ता है क्लाइमेट का। ठीक है, सॉइल रिलीफ और मिनरल्स हमारे ऊपर डायरेक्टली इम्पैक्ट नहीं डालते हैं। अगला है ऑलिव्स और फिग्स। देखो दोनों खट्टी चीज़ें हैं, ऑलिव और फिग्स कहाँ मिलेंगी? मेडिटेरेनियन क्लाइमेट पर। मेडिटेरेनियन क्लाइमेट, इससे एक रिलेटेड क्वेश्चन है, आपको ये बताना है साउथ अमेरिका में मेडिटेरेनियन क्लाइमेट किस कंट्री में मिलेगा। कमेंट बॉक्स में आइए, जल्दी से आंसर को बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए जो मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ ये बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट है, मैप में आ सकते हैं क्वेश्चंस, ठीक है, या इससे भी क्वेश्चंस बन सकते हैं ऐसे क्यूज टाइप के। इनमें से कौन सा डेवलप कंट्री है वर्ल्ड का जहाँ पे जो पॉपुलेशन है हायर एज ग्रुप की वो बढ़ रही है?
ठीक है, तो किन कारणों की वजह से ज़्यादातर डेवलप कंट्रीज़ की हायर एज की जो पॉपुलेशन है वो बढ़ रही है। तो किस वजह से बढ़ रही है? लाइफ एक्सपेक्टेंसी ज़्यादा है, बिल्कुल सही बात। डेथ रेट कम हो रहा है इसी वजह से भी, लेकिन <clears throat> birth rate sorry birth rate कम हो रहा है इस वजह से भी, डेथ रेट कम हो रहा है, डेथ रेट कम होने की वजह से हायर एज ग्रुप की पॉपुलेशन बढ़ रही है, इससे कोई रिलेटेड लेना देना नहीं है। अगले क्वेश्चन की तरफ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इनमें से कौन सी क्रॉप है जो जायद नहीं है। तो जायद मतलब जायद में आती हैं सारे fruits and vegetables. Fruits and vegetables को छोड़ देंगे तो बाकी जो भी आंसर होगा वो जायद नहीं होगा। अब आते हैं फ्रूट्स और ब्रिंजल, ये दोनों तो काट दो। अब अगर राइस और ग्राउंडनट पर, बच्चों मूंगफली और राइस इन दोनों में से कौन सी, देखो राइस खरीफ क्रॉप है और ग्राउंडनट भी खरीफ क्रॉप है। फिर बात आती है दोनों के लिए कर कि दोनों में से कौन सी जायद नहीं है, तो दोनों ही जायद नहीं है, लेकिन क्लाइमेटिक कंडीशन के बेसिस पर जो राइस है, राइस को कई स्टेट्स में जायद फसल की तरह से भी उगाया जाता है, जबकि ग्राउंडनट जायद क्रॉप नहीं है। ठीक है, तो इसलिए मूंगफली आंसर हो जाएगा इसका। आपको कमेंट बॉक्स में आइए और बताइए कि ऐसी कौन से स्टेट्स हैं जहाँ पर राइस को आ, पूरे साल उगाया जा सकता है। उन स्टेट्स के नाम आपको बता रहे हैं, इंडिया के स्टेट्स। इनमें से कौन सा करेक्टली मैच है? करेक्टली मैच में अगर मैंने आप लोगों को ट्रिक्स बता रखी हैं इसकी, करेक्टली मैच की क्या होगी, बिहेवियरल स्कूल की बात कर रहे हैं, पोस्ट मॉडर्निज्म की बात कर रहे हैं, स्पाशियल की बात कर रहे हैं, इन सब की बात करें तो जैसे नाइन्टी सिक्स फिफ्टीज़ और सिक्सटीज़ की स्पाशियल हो गई, मॉडर्निज्म हो गई नाइन्टीज़ नाइन्टीज़ के समय की। कॉलोनियल पीरियड की अगर हम बात करें तो कॉलोनियल पीरियड में क्या चीज़ आई, कॉलोनियल पीरियड में क्या ये आया क्या, इससे अगर हम बात करें बिहेवियरल स्कूल आया क्या, नहीं। अब देखो इसकी कुछ सिंपल सी इजी सी ट्रिक्स हैं, अगर आप पूछोगे तो मैं आपको कमेंट बॉक्स में बता दूंगा। देखो हर बार टीचर का पेन लेना ज़रूरी नहीं होता, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो बच्चों को पेन लेनी चाहिए। अगर आपको आती है ट्रिक तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, अगर नहीं आती है आप कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं आपको कमेंट बॉक्स में आंसर दे दूंगा डायरेक्टली। नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ जाते हैं। <clears throat> ये वाला क्वेश्चन ट्रिक से लगाइएगा, आसानी से लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ जाते हैं। इनमें से मिल्पा, मिल्पा कहाँ होती है? मिल्पा किस चीज़ का नाम है? शिफ्टिंग कल्टीवेशन का नाम है। कहाँ पर? मैक्सिको में, यानी सेंट्रल अमेरिका। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा जल्दी से करेंगे, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, इनमें से कौन सा जो रिलीजियस ग्रुप है वो लोगों के परसेंटेज के अकॉर्डिंग है? तो सबसे आसान है ये, तो हिंदू सबसे ज़्यादा हैं, उसके बाद मुस्लिम्स हैं, तो इस अकॉर्डिंग देख लीजिए, हिंदू मुस्लिम का एक ही ऑप्शन है, बी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन। इस किस तरीके का जो मार्केट है वहाँ पर कोई भी परमानेंट मार्केट नहीं होता, तो इसमें कौन से मार्केट में परमानेंट? देखो लार्ज मॉल्स में परमानेंट है, रूरल मंडीज़ भी परमानेंट होती हैं, अर्बन मार्केट्स परमानेंट होते हैं, वीकली मार्केट्स कुछ हफ्ते में, जैसे किसी जगह पे संडे टू संडे मार्केट लगता है, यानी आज संडे को लगा अगले संडे को लगेगा, ये परमानेंट मार्केट नहीं होते हैं।
बीर बाजार, गुरु बाजार, शुक्र बाजार, ऐसे बुद्ध बाजार, ऐसे नाम से जाने जाते हैं ये। इनकरेक्ट सीक्वेंस बताना है हमें ईस्ट से वेस्ट की तरफ जाने पर, ठीक है। ईस्ट से अगर हम वेस्ट की तरफ जाएंगे आयरन ओर को लेकर, तो यहाँ पर इनकरेक्ट की बात नहीं हो रही, यहाँ पे करेक्ट सीक्वेंस देखिएगा कि करेक्ट सीक्वेंस कौन सा होगा। तो आप मुझे इनके स्टेट्स बताइए, इनके बा-, आंसर हम बाद में देखेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में आइए और इनके आंसर बताइए कि दुर्ग कहाँ है, बेलादिला कहाँ है, बेल्लारी कहाँ है, मयूरभंज कहाँ है। चलिए चेक करते हैं। <clears throat> Mayurbhanj है उड़ीसा में, दुर्ग झारखंड में, बेल्लारी कर्नाटक में और बेलाडिला छत्तीसगढ़ में। अब इसके अकॉर्डिंग ईस्ट टू वेस्ट का सीक्वेंस आप अपने अकॉर्डिंग लगा लीजिए, ईस्ट से वेस्ट की तरफ जाएंगे, ठीक है, इस तरीके से। तो उड़ीसा से चलिएगा और बिल्कुल वेस्ट में जाएंगे तो बिल्कुल वेस्ट में हमें मिलेगा कौन सा वाला बेटा, बेल्लारी कर्नाटका का, ठीक है। अपने अकॉर्डिंग सीक्वेंस सेट करिए, इसका क्या हो सकता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ आते हैं। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा। देखिए मिक्स्ड फार्मिंग एग्रीकल्चर के लिए कह रहा है कि क्रॉप्स यहाँ पे कल्टीवेट की जाती हैं और साथ के साथ में जानवर भी पाले जाते हैं। स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। मिक्स्ड फार्मिंग की वजह से जो क्रॉप फेलियर की इनसिक्योरिटी है कम हो गई है, ये भी बिल्कुल सही है। तो दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, identify the state having highest population density. अगर हमारे देश में बात करें तो बिहार की हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी दो हज़ार ग्यारह के अकॉर्डिंग है। जल्दी से क्वेश्चन में बताइए लोएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी कहाँ पर है, हाईएस्ट अर्बन पॉपुलेशन कहाँ पर है और लोएस्ट अर्बन पॉपुलेशन कहाँ पर है। ये तीन क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिखिए। अगला क्वेश्चन नंबर फोर्टीन डिग्रेडेशन को लेकर असर्शन रीजनिंग है। डिग्रेडेशन जो एग्रीकल्चरल लैंड का वो इंडिया में लगातार बढ़ता जा रहा है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, है ना। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ पर एग्रीकल्चरली प्रेशर लगातार बढ़ता जा रहा है। फिर कह रहा है कि गलत तरीके से इरिगेशन स्ट्रेटेजी यूज़ की जा रही है और बहुत तेज़ी से फर्टिलाइज़र का यूज़ किया जा रहा है जो लैंड को डिग्रेड कर रहा है। तो दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं और रीज़न उसको करेक्टली एक्सप्लेन भी कर रहा है। चलिए अब यहाँ पर आते हैं। ये क्वेश्चन मैं नहीं लगवा रहा हूँ, आप क्वेश्चन देखिए डिस्प्ले पर आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा। क्वेश्चन को आप खुद से देखिएगा, पैसेज को। फिफ्टीन, सिक्सटीन और सेवनटीन क्वेश्चन आप खुद लगाइएगा, खुद से लगा के जल्दी से ट्राई कीजिए कि किसी तरीके से आपको सैंपल वो नहीं पढ़ना है, आपको अपनी नॉलेज के बेसिस पर ही क्वेश्चंस को लगाने का ट्राई करना है। जैसे फिफ्टीन क्वेश्चन नहीं लगा सकते, फिफ्टीन क्वेश्चन का आंसर आपको यहीं पे ढूंढना पड़ेगा कि इस तरफ कहीं दे रखा होगा, तो यहाँ से पढ़ के लगाना है। बाकी सिक्सटीन सेवनटीन आप अपने हिसाब से लग सक-, लिख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन। ये भी सोर्स बेस्ड क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पर आंसर राइटिंग की बात आएगी तो ये मैं समझा देता हूँ आपको। क्वेश्चन नंबर एटीन पर देखते हैं। देखिए कह रहा है कि इनमें से कौन सा रिजल्ट देता है lack of navigable waters and development of other means of transportation, कि इसकी वजह से क्या होगा कि अगर नेविगेबल वाटर्स की कमी है और दूसरे मीन्स ऑफ डेवलपमेंट को, अ, नहीं डेवलप किया जा सकते तो इसकी वजह क्या निकलेगी। तो इस सब की वजह से ये निकलेगी कि जो वाटर ट्रांसपोर्ट है वो और भी लगातार कम होता चला जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है हम किस तरीके से वाटर नेविगेबिलिटी को बढ़ा सकते हैं, कैसे बढ़ा सकते हैं। नदियों के किनारों को पक्का किया जाए, सिल्टेशन की प्रॉब्लम को ख़त्म किया जाए और डैम की मदद से ये इंश्योर किया जाए कि हर चैनल में वाटर हमेशा प्रॉपर रहेगा। What is the navigable length of Volga waterway of transport, ये आपको ऊपर से पढ़ने के बाद ही पता चलेगा, इसके अलावा आपको ये नॉलेज से नहीं रख सकते आप इसे। क्वेश्चन नंबर एट नाइनटीन, ये मल्टीपल टाइम पूछा हुआ क्वेश्चन है, डबलिंग टाइम पीरियड को लेकर है कि पॉपुलेशन डबल क्या हो रही है। जल्दी से डेफिनेशन दो मुझे, डबलिंग टाइम पीरियड क्या होता है, कमेंट बॉक्स में आओ, जल्दी से डेफिनेशन दो डबलिंग टाइम पीरियड की। क्या रहा है <clears throat> आप ये खुद लगाइए, डबलिंग टाइम पीरियड का क्वेश्चन आप खुद लगाइए, जो भी आपको कन्फ्यूजन क्रिएट होती है वो आप मुझसे पूछिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी के पॉइंट वाइज देखेंगे। मॉडर्न इकोनॉमिक डेवलपमेंट है वर्ल्ड में, वो मेनली क्वाटरनरी एंड सर्विसेज के डेवलपमेंट की वजह से हुआ है। ठीक है, modern economic development quaternary services की वजह से हुआ है। इस स्टेटमेंट को जस्टिफाई करना है, तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। क्यों? क्योंकि क्वाटरनरी एक्टिविटीज़ का लेना देना रिसर्च एंड डेवलपमेंट से होता है। रिसर्च एंड डेवलपमेंट की वजह से, यानी ये नॉलेज सेक्टर एक देखो quaternary activities research and development से रिलेटेड है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, इसमें नौ, इसे नॉलेज सेक्टर के नाम से जानते हैं, ग्रोथ बहुत ज़्यादा रहती है और इस सर्विसेज की डिमांड और कंजप्शन दोनों ही बहुत तेज़ी से हो रहा है। ठीक है, इसमें एक अलग-अलग तरीके से डाइवर्सिफिकेशन होता है, जैसे यहाँ पर म्यूचुअल फंड मैनेजर्स हो गए, सॉफ्टवेयर डेवलपर्स, स्टैटिशियंस हो गए, इन सब की रिक्वायरमेंट यहाँ पर हमेशा रहती है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये एक ऐसा सेक्टर है जो रिसोर्सेज से बंधा हुआ नहीं है। तो तीसरा पॉइंट हो जाएगा नॉट टाइड टू रिसोर्सेज. ना इस पर एनवायरनमेंट का फ-, असर पड़ता है, ना यहाँ पर कोई उसका लेना देना कि आपको मार्केट के पास में ही बैठना ज़रूरी है, मार्केट का लोकल होना ज़रूरी है, इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसीलिए ये बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहा है और इसी ने ही मॉडर्न इकोनॉमिक डेवलपमेंट को बढ़ावा दिया है। अगला क्वेश्चन है चॉइस का, service sector is significant for modern economic development. ये मैंने आपको समझा चुका हूँ ये वाला पिछले वाले Sample paper में। अगर आपने नहीं देखा अब तक पिछला Sample paper तो प्लीज़ जाइए चैनल पर, लास्ट जो वीडियो है वो इसी के बारे में है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है what were the major causes for the stagnant growth of India's population from 1901 से 1921। क्या कारण थे 1901 से लेकर 1921 तक हमारी पॉपुलेशन स्टेगनेंट थी। चार फेजेस में पहले ही ज़रा ध्यान समझना, इंडिया की पॉपुलेशन को लेकर चार डेमोग्राफिक फेज है। पहले 1901 तक, 1901 तक, ना, अ, फिर 1901 से लेकर 1921, 1921 से लेके 1951, 1951 से लेके इसको काट दीजिए 1901 को, 51 से लेके 71 और फिर उसके बाद प्रेजेंट तक का टाइम पीरियड। ठीक है, तो चार पीरियड्स में बांटते हैं। इस समय के पीरियड को स्टेगनेंट बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? High birth rate and high death rate, high birth rate and high death rate, पहला पॉइंट। दूसरा point, lack of medical facilities, Lack of medical facilities. तीसरा पॉइंट, तीसरे पॉइंट में आ जाएंगे low economic development, low economic development. चौथा point low literacy level, low literacy level. पांचवा point lack of sanitation facility. इनमें से कोई भी बना दीजिए, ठीक है, तीन पॉइंट्स बनाएंगे, आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number 22, what are the ways of recycle and reuse of water. कौन से तरीके हैं जिनसे वाटर को रिसाइकिल और रीयूज़ किया जा सकता है। इसके तीन पॉइंट्स आप मुझे आंसर में लिखेंगे कमेंट बॉक्स में। तीन पॉइंट्स बताइए जो कि आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि वाटर को किस तरीके से रिसाइकिल और रीयूज़ किया जा सकता है। ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो आप बहुत छोटी क्लासेस से पढ़ते आ रहे हो। ये क्वेश्चन मैं करा देता हूँ कि नेशनल वाटर पॉलिसी 2002 के फीचर्स क्या-क्या हैं। तो इसमें तीन पॉइंट याद रखिएगा, एक इरिगेशन और मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट्स इंक्लूड रहेंगे, दूसरा यहाँ पर जो ड्रिंकिंग वाटर है वो अवेलेबल कराया जाएगा हाई प्रायोरिटी पर। तीसरा पॉइंट बनाना है तो तीसरे पॉइंट में ये वाला पॉइंट ऐड करेंगे हम कि लोगों में अवेयर, अवेयरनेस स्प्रेड की जाएगी ताकि लोगों को समझ में आए कि वाटर एक स्कार्स रिसोर्स है। ये तीन पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तीनों को याद रख लीजिए, बात खत्म। इससे ज़्यादा की तीन नंबर में ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगला क्वेश्चन है कि ह्यूमन पॉवर्टी इंडेक्स क्या होता है। ये चार इंडिकेटर्स <clears throat> जो यूज़ करता है इस इंडेक्स में, उन चारों इंडिकेटर के बारे में बताना है। तो देखो, ह्यूमन पॉवर्टी इंडेक्स एक ऐसा इंडेक्स है जो ज़्यादा बेटर इंसाइट देता है हमें, ज़्यादा बेहतर नज़रिया दिखाता है समाज के बारे में या किसी भी देश के इकोनॉमिक डेवलपमेंट के बारे में, क्योंकि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स ये बताता है कि किसी देश ने कितना अटेन करा, जबकि ह्यूमन पॉवर्टी इंडेक्स ये दिखाता है कि किस देश के पास कितनी कमी है, शॉर्टफॉल को दिखाता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा ये वाली बात। इसमें क्या-क्या चीज़ें यूज़ की जाती हैं, क्या एक कितने लोग जो 40 साल से ज़्यादा नहीं सर्वाइव कर पाए, एडल्ट का लिटरेसी रेट क्या है, कितने लोग हैं जिनको साफ़ पानी नहीं मिल पाता पीने को, और ऐसे कितने बच्चे हैं जो अंडरवेट हैं। यानी ये वो शॉर्टफॉल्स हैं जो देश कभी अचीव नहीं कर पाया वो, इसलिए ज़्यादा बेटर इंडेक्स मानी जाती है किसी भी देश के इकोनॉमिक डेवलपमेंट को मेज़र करने की in comparison to human development index. ठीक है, अगला सेक्शन सी 5 नंबर के क्वेश्चंस हैं, 5 पॉइंट के आंसर्स होंगे। इनमें से सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर क्या होता है, ऐसी खेती जो कि अपनी परिवार की नीड्स को पूरा करने के लिए की जाती है उसे सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर कहते हैं। फिर कह रहा है describe 2 types of intensive subsistence, तो ये मैंने पिछले वाले में समझाया था, एक वो जिसमें चावल, अ, डोमिनेंट होता है, दूसरा वो जिसमें चावल के अलावा दूसरी क्रॉप डोमिनेंट होती हैं। दुनिया के अलग-अलग रीजन जहाँ पर इसे प्रैक्टिस किया जाता है, ये सब समझा चुका हूँ मैं। ये सेम क्वेश्चन CBSE में आ चुका है, तो वहाँ से एक बार पिछले वाले को ज़रूर पढ़ लीजिएगा एक बार। अगला कह रहा है 5 इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक बताने हैं हंटिंग एंड गैदरिंग की जो कि वर्ल्ड में प्रैक्टिस की जाती है। पहला, ये प्रिमिटिव टाइप की सोसाइटी का पार्ट था। दूसरा, यहाँ पर हंटिंग एंड गैदरिंग में ऐसी चीज़ें कलेक्ट की जाती हैं जिनकी मार्केट में डिमांड ज़्यादा है। तीसरा, अगर हम बात करें इस, ये एक ऐसी प्रैक्टिस है जो हाई रिस्क पे रहती है। चौथा, ये प्रैक्टिस आज भी ऐसे रीज़न में की जाती है जहाँ पर एग्रीकल्चर पॉसिबल नहीं होता। पांचवा, ये इसकी जो, अ, जो हंटिंग एंड गैदरिंग है इसका जो ग्राफ है वो लगातार डिक्लाइन होता जा रहा है, क्योंकि ये लोगों की जो कंपटीशन है आर्टिफिशियल चीज़ों से वो बहुत ही ज़्यादा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है <clears throat> प्लास्टिक बैग्स का यूज़ हार्मफुल है, इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन करता है, इवेल्युएट करना है इसके लिए। तो बिल्कुल है, जो प्लास्टिक बैग्स हैं वो क्यों, क्योंकि इसे कई साल लगते हैं डिकम्पोज होने के लिए, पहला पॉइंट। ठीक है, ध्यान रखिएगा। दूसरा पॉइंट अगर हम देखें तो इसके काफ़ी सीरियस हेल्थ इश्यूज क्रिएट करता है इंसान और एनिमल्स के लिए, क्योंकि जानवर इसे चबा लेते हैं और डाइजेस्ट होता नहीं है पेट के अंदर। इसके अलावा जानवरों की बात करें तो जानवर कभी-कभी कंफ्यूज होकर इन्हें खा जाते हैं, क्योंकि इनके अंदर खाना बंद होता है, डाइजेस्टिव प्रोसेस में बहुत डिले हो जाता है। प्लास्टिक को ज़मीन के नीचे दबा देंगे तो ज़मीन के नीचे डिकम्पोज नहीं होती, लैंड की क्वालिटी को डिग्रेड करने का काम करती है। इसके अलावा इसे जलाने पर बहुत ही हार्मफुल गैसेस निकलती हैं जो इन्वायरमेंट में पॉल्यूशन करते हैं। ये पांच पॉइंट्स हो गए। चलिए अगला है sea ports are gateways of international trade, explain the statement. इस क्वेश्चन को मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसीडर कीजिएगा। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है CBSE में कि जो सी पोर्ट्स हैं इंटरनेशनल ट्रेड का उन्हें गेटवे कहा जाता है, इसको समझाना है। तो देखो बेटा, किसी भी देश का जो भी इंटरनेशनल ट्रेड होता है वो ज़्यादातर समुद्र के रास्ते से होता है, ज़्यादातर। ठीक है, तो ऐसे में जो पोर्ट्स होते हैं वो इंटरनेशनल ट्रेड के लिए गेटवे का काम करते हैं या बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं माल मंगाने और माल को भेजने के लिए। तो इसके लिए अगर हम पॉइंट्स में आएंगे तो पॉइंट्स में भारत में जो अगर हम इसकी बात करते हैं तो ब्रिटिशर्स ने हमारे देश में पोर्ट्स डेवलप करवाए कुछ कुछ कई। पहला पॉइंट बनाएंगे, हमारे देश में कई पोर्ट्स थे जो ब्रिटिशर्स के आने से पहले से थे। या इंडिया का एक बहुत ही बहुत ही पुरानी हिस्ट्री रही है कि हमारा जो फॉरेन ट्रेड है वो ओवरसीज़ का रहा है। ब्रिटिश, दूसरा पॉइंट में ब्रिटिशर्स हमारे यहाँ पर आए, उन्होंने यहाँ पर आके पोर्ट्स डेवलप करे। तीसरा, पोर्ट्स को, पोर्ट्स पे आने वाले सामान को हिंटरलैंड तक पहुँचाने के लिए रेलवेज़ और रोडवेज़ को डेवलप किया गया। चौथा पॉइंट, रोल रोडवेज़ और रेलवेज़ की मदद से फील्ड से रॉ मटेरियल को एक्सट्रैक्ट कर कर पोर्ट्स पे पहुंचाया जाता था और पोर्ट्स की मदद से उस रॉ मटेरियल को कहाँ पहुंचा देते थे, ब्रिटेन पहुंचा दिया करते थे। अगला पॉइंट, आज़ादी के बाद भारत में कई पोर्ट्स डेवलप किए गए ताकि भारत के जो फॉरेन ट्रेड है वो उसे केटर कर सके। तो और अगला पॉइंट, इंडिया अपने ओवरसीज़ फॉरेन ट्रेड को डाइवर्सिफाई रखता है, मल्टी डायरेक्शनल रखता है, जिसमें अलग-अलग तरीके की चीज़ें एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की जाती हैं अलग-अलग देशों को। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। सम इंपॉर्टेंट इंडियन पोर्ट्स के बारे में बात करनी है। तो कुछ इंपॉर्टेंट इंडियन पोर्ट्स हैं, इनकी मैं आपको नाम बताता जा रहा हूँ, आपको बताना है कहाँ पर है। कांडला पोर्ट पहला, दूसरा पोर्ट मुंबई पोर्ट, तीसरा पोर्ट पंडित जवाहरलाल नेहरू या न्हावा शेवा कहते हैं, चौथा पोर्ट न्यू मंगलोर, पांचवा पोर्ट कोचिन, छठा पोर्ट तूतीकोरिन, सातवां पोर्ट चेन्नई, आठवां पोर्ट विशाखापट्टनम, नौवां पोर्ट पारादीप, दसवां पोर्ट हल्दिया, ग्यारहवां पोर्ट कोलकाता। आप कमेंट बॉक्स में आइए और जल्दी से मुझे बताइए ये पोर्ट्स किस किस स्टेट में है।
अगला क्वेश्चन है, iron and steel industries basic industries हैं और का बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं किसी भी इकोनॉमी के डेवलपमेंट के लिए। इसके ग्लोबल डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बताना है कि मेजर आयरन और स्टील प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ कौन-कौन से हैं। तो देखिए, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज़ को बेसिक इंडस्ट्री कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसका जो रॉ मटेरियल होता है वो दूसरे कंट्री, दूसरी इंडस्ट्रीज़, अब इसका जो फिनिश प्रोडक्ट है वो दूसरी इंडस्ट्रीज़ अपने लिए रॉ मटेरियल की तरह यूज़ करती हैं, इसीलिए इन्हें बेसिक इंडस्ट्रीज़ कहा जाता है। जिस देश में आयरन एंड स्टील का प्रोडक्शन जितना ज़्यादा होगा वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट भी उतना ज़्यादा होगा। इसीलिए consumption of iron and steel के बेसिस पर हम ये देखते हैं कि कौन सा देश कितना ज़्यादा डेवलप्ड होगा। ठीक है, अब आते हैं इसके डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर। तो इसके डिस्ट्रीब्यूशन में हम कुछ, अ, कंट्रीज़ की बात करेंगे, जैसे अमेरिका। अमेरिका में देखें तो अब सबसे पहला कंट्री अमेरिका, अपलाशियन रीजन बहुत इंपॉर्टेंट है, ग्ले-, ग्रेट लेक रीजन, ज़्यादा मत याद रखिए, तीन चार याद रख लीजिए, अपलाशियन, ग्रेट लेक और अटलांटिक कोस्ट। यहाँ पर ज़्यादातर इंडस्ट्रीज़ हैं इसकी। इसके बाद यूरोप में आ जाइए तो यूरोप में कई कंट्रीज़ हैं, जैसे कि ब्रिटेन, जर्मनी, फ्रांस, बेल्जियम। ज़्यादा मत करिए, इतने याद रख लीजिए। कुछ शहरों के नाम याद रख लीजिएगा, जैसे बर्मिंघम यूके का है, बर्मिंघम, ठीक है, एक एक बता रहा हूँ हर एक जगह का। इसके अलावा जर्मनी का, जर्मनी का डजल्डॉर्फ याद रखिएगा। इसके अलावा फ्रांस में चले जाइए तो फ्रांस में सेंट एलिफे, एलिफनी, इसके अलावा सेंट पीटरबर्ग्स, सेंट पीटरबर्ग्स रशिया का, ये नाम याद रख लीजिएगा। यहाँ पर मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं, अ, शहर हैं और कंट्रीज़ हैं। एशिया में आ जाइए तो एशिया में इंडिया को तो बिल्कुल मत भूलिएगा। इंडिया में आपको पता है झारखंड हो गया, उड़ीसा हो गया। शहरों के नाम में चला जाऊंगा तो दुर्गापुर, राउरकेला, भिलाई, बोकारो, सालेम, सालेम तमिलनाडु में, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में, ठीक है। तो इस तरीके से याद रखिएगा। और बाकी हमारे अलावा चाइना में, ठीक है, चाइना में जाओगे तो चाइना में आप <clears throat> Shanghai हो गया, ठीक है, वो और वुहान, ये वो ये कोरोना वाला वुहान। इसके अलावा जापान में चले जाओ तो टोक्यो और योकोहामा दो बड़े शहर हैं, आयरन प्रोडक्शन के मेजर सेंटर्स हैं। अगला क्वेश्चन है कन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ एनर्जी क्या होता है, ये क्यों ज़रूरी है। देखिए कन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ एनर्जी की बात करें तो ऐसे सोर्सेज जिनका इस्तेमाल बहुत पहले से किया जा रहा है उन्हें कन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ एनर्जी कहा जाता है, जिसमें कोयला, पेट्रोलियम और लकड़ी, ये ऐसी चीज़ें आती हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब ये किसी भी देश के इकोनॉमिक डेवलपमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। क्यों? क्योंकि बिना इनके इंडस्ट्रीज़ नहीं चल सकती, बिना इनके किसी भी तरीके की आ, जो आ, हम ओर निकाल रहे हैं ओर को स्मेल्ट नहीं किया जा सकता है बिना इनके। अगर हम बात करें बहुत ज़्यादा मात्रा में इंडस्ट्रीज़ इनके ऊपर डिपेंडेंट रहती हैं, जिसकी वजह से इनका एक्सप्लोइटेशन और यूज़ भी बहुत ज़्यादा रहता है। इस वजह से इनको कंजर्व करने की ज़रूरत भी बहुत ज़्यादा है, वरना जिस रेट पर इन्हें एक्सप्लोइट किया जा रहा है बहुत ही जल्दी बहुत कम टाइम में ये ख़त्म हो जाएंगे।
ठीक है, ये नॉन रिन्यूएबल होते हैं, यानी इन्हें बनने में बहुत बिलियन ईयर्स का टाइम लगता है, तो आने वाली जनरेशन इसका यूज़ नहीं कर पाएगी, इसलिए इसका जुडिशियल और जस्टिफाइड यूज़ करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। बच्चों ये हो गया हमारा यहाँ तक का Sample paper. अब इसके map work रह गए। map work को लेकर मैं एक पूरी स्पेशल वीडियो बनाऊंगा जिसमें सिर्फ map work पहले समझाऊंगा और map work के हर Sample paper के क्वेश्चन आंसर्स करवाऊंगा। ठीक है, तो अभी के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट Sample paper के साथ में।